हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? अच्छे होंगे। मैं हूं Manita Arpan, maths by Manita Arpan YouTube channel में आपका स्वागत करती हूं। तो चलिए आज हम विविध प्रश्नावली प्र, लेकर आए हैं। थ्री का थ्री का विविध प्रश्नावली लेकर आए हैं, जिसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सॉल्व करने जा रही हूँ। तो देखिएगा यहाँ कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि इतना इक्वल टू इतना, ठीक है। तो पहले लेफ्ट साइड लेंगे, L H S equal to two cos pi by thirteen cos nine pi by thirteen plus cos three pi by thirteen plus cos five pi by thirteen, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे कि ये तो रहने दीजिए, टू कॉस पाई बटे thirteen cos nine pi by thirteen. यहाँ पे एक फॉर्मूला जानते हैं आप लोग, cos A plus cos B या एक्स प्लस वाई का लिखाए हैं, two cos A plus B by two cos A minus B by two. तो इसी पे ये बनेगा। तो यहाँ पे टू कॉस थ्री पाई बटे थर्टीन प्लस फाइव पाई बटे थर्टीन कॉस थ्री पाई बटे थर्टीन माइनस फाइव पाई बटे थर्टीन, ठीक है। अब देखिए इसको सॉल्व कर दीजिए तो हो जाएगा टू कॉस पाई बटे थर्टीन कॉस नाइन पाई बटे thirteen plus two cos eight pi बटे थर्टीन, अच्छा बटे टू भी होता है, ये तो x plus y by two और ये भी अपॉन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो और यहाँ पे थर्टीन इंटू टू नीचे ही रहेगा, कॉस माइनस टू पाई बटे थर्टीन और नीचे ही टू रहेगा, ठीक है। अब देखिए दो चौक आठ और दो से दो कैंसिल, टू कॉस पाई बटे तेरह कॉस नाइन पाई बटे तेरह plus two cos four pi बटे तेरह, और यहाँ पे कॉस माइनस एक्स बराबर कॉस माइनस एक्स बराबर कॉस एक्स होता है पाई बटे तेरह, चूंकि कॉस माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा फॉर्मूला होता है ये, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे टू कॉस पाई बटे थर्टीन, अच्छा ऐसा कीजिए कुछ कॉमन आ रहा है तो आप कॉमन ले लीजिए, टू कॉस पाई बटे थर्टीन कॉमन आ रहा है, कॉस नाइन पाई बटे थर्टीन प्लस कॉस फोर पाई बटे थर्टीन, ठीक है। चलिए फिर वही फॉर्मूला यूज करना है, तो टू कॉस पाई बटे thirteen cos two cos nine pi बटे थर्टीन प्लस फोर पाई बटे थर्टीन अपॉन टू और कॉस नाइन पाई बटे थर्टीन माइनस फोर पाई बटे थर्टीन अपॉन टू, ये आ जाएगा टू कॉस पाई बटे थर्टीन इंटू टू कॉस, ध्यान से देखेंगे नौ और चौदह चार कितना तेरह, तो तेरह पाई बटे तेरह आई इंटू ये टू रह जाएगा, कॉस नौ में चार गया कितना पाँच, तो फाइव पाई बटे तेरह और टू नीचे ही रह जाएगा। अब देखिए तेरह से तेरह कैंसिल, क्या बचा, ऊपर लिखते हैं एक लाइन, जीरो लाना है ना, देखेंगे, देखिएगा तो ये आ गया हमारा टू कॉस पाई बटे तेरह into two cos pi by two और कॉस फाइव पाई बटे तेरह गुने दो। अब देखिए टू कॉस पाई बटे तेरह गुने टू कॉस नाइन्टी का value zero into cos five pi बटे तेरह गुने टू, चूंकि कॉस नब्बे माइनस नब्बे बराबर कितना होता है वैल्यू जीरो। अब जीरो को किसी चीज से गुना करेंगे टोटल वैल्यू क्या हो जाएगा zero. R H S, simple question था, एक फॉर्मूला मेन यही लगा है और इस पे सारे क्वेश्चन को सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसी तरह से क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो भी लेफ्ट साइड ये है, जीरो ही लाना है, तो यहाँ पे फिर फॉर्मूला लगाएंगे sine x plus sine y का। क्या फॉर्मूला होता है, two sine x plus y बटे two cos x minus y by two, ठीक है। और कॉस का plus I into sine x है, क्या है इंटू साइन एक्स प्लस, फिर यहाँ पे देखेंगे cos x minus cos y है, तो cos x minus cos y का फॉर्मूला होता है minus two sine x plus y by two sine x x minus y by two, ठीक है। तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, यही फॉर्मूला यूज करेंगे, तो हो जाएगा क्या माइनस Two sine three x plus x by two, एक सेकेंड रुकेंगे, हो जाएगा माइनस टू साइन एक्स के जगह पे है three x plus x by two sine three x minus x by two into cos x, ठीक है। अब चलिए सबको मल्टीपल कर दीजिए सॉल्व करके, तो हो जाएगा two sine four x by two cos two x by two into sine x plus minus minus two sine four x by two sine two x by two और, और इंटू कॉस एक्स। अब यहाँ से ध्यान से देखेंगे, टू से टू कैंसिल, यहाँ भी दो दो ना चार, टू से टू कैंसिल, तो minus two sorry plus two sine two x cos x into sine x minus two sine two x sine x cos x. देखिएगा दो सेम है, टू भी है, साइन टू एक्स है, कॉस एक्स है और साइन एक्स है, दोनों सेम है, कट ही जाएगा, क्या बचेगा zero. R H S proved, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड बोलता है लेफ्ट साइड में sine cos x plus cos y का whole square plus sine x minus sine y का होल स्क्वायर बराबर लाना है four cos square x plus y by two, ठीक है। राइट साइड में वो लाना है, बगल में लिख दिए हैं क्योंकि जो लाना है उसको देखते हुए काम करना पड़ता है। तो यहाँ पर देखिए cos x plus cos y का फॉर्मूला अभी जस्ट बताए थे, क्या होता है two cos x plus y बटे two cos x minus y by two, तो होल स्क्वायर है, होल स्क्वायर डाल देंगे। और sine x minus sine y का फॉर्मूला होता है two cos x plus y by two sine x minus y by two का होल स्क्वायर। अब देखिए जब होल स्क्वायर में तोड़ेंगे तो दो का स्क्वायर चार, cos square x plus y by two cos square x minus y by two, ठीक है, plus four cos square x plus y by two sine square x minus y by two. Common आ रहा है कुछ, four cos square x plus y by two common आ रहा है, बच गया क्या cos square x minus y by two plus sine square x minus y by two. तो देखिए आप लोग फॉर्मूला पढ़े हैं sine square theta plus cos square theta बराबर कितना होता है? वन। तो यहाँ पर देखिए sine square theta plus cos square theta है, क्योंकि दोनों का थीटा सेम है, x minus y by two, तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा? वन हो जाएगा। तो four cos square x plus y by two into one बराबर four cos square x plus y by two, R H S, यही तो लाना था, ठीक है। चलिए question number four, question number four same है, सिर्फ यहाँ प्लस था और माइनस है, तो लाने के लिए भी four sine square x plus y by two कह रहा है। फॉर्मूला लगाइए, cos x minus cos y का फॉर्मूला होता है minus two sine x plus y by two sine x minus y by two का whole square plus sine x minus sine y का फॉर्मूला क्या बताए थे, two cos x plus y by two sine x minus y by two का होल स्क्वायर। चलिए सॉल्व कीजिए, तो फिर स्क्वायर करेंगे तो माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाता है, दो दूना चार sine square x plus y by two sine square x minus y by two plus two cos square x plus y by two sine square x minus y by two, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे क्या कॉमन आ रहा है, four sine square x minus y by two, ठीक है। तो बचा इसमें sine square x plus y by two और यहाँ फोर हो जाएगा स्क्वायर करेंगे तो, plus cos square x plus y by two, और फिर इसका वैल्यू कितना हो जाएगा वन, तो four sine square x minus y by two into one, four sine square x minus y by two R H S. गलती दिया होगा, मिला लेंगे, लिखने में मिस्टेक हुआ होगा हमसे, ठीक है, यही आएगा आर एच एस, क्योंकि जब फॉर्मूला सब सही रहने पर अगर कहीं भी मिस्टेक होता है तो या तो हम क्वेश्चन मिस्टेक कर रहे हैं या क्वेश्चन पहले से मिस्टेक है, ठीक है। ऐसे एक बार चेक कर लेते हैं, नहीं सही है, वो हमसे लिखने में गलती हुआ होगा, ठीक है। Question number five, देखेंगे question number five, left side ये है, राइट साइड वो लाने के लिए कह रहा है। हम बताए थे कि अगर दो से अधिक फंक्शन कहीं है तो देखेंगे कि जो थीटा का वैल्यू है वो सबसे कम और सबसे अधिक वाले को एक साथ रखकर बनाने से क्वेश्चन आसानी से सॉल्व होता है, ठीक है। तो इसमें भी सबसे अधिक थीटा का वैल्यू सेवन यक्स है और सबसे कम यक्स है, तो हम क्यों ना इस दोनों को एक साथ कर ले, x plus sine seven x और प्लस इस दोनों को एक साथ कर लेंगे sine three x plus sine five x, ठीक है। चलिए अब हम इस सॉल्व करेंगे। Sine x plus sine y का फॉर्मूला होता है two sine x plus y by two cos x minus y by two plus two sine x plus y by two cos x minus y by two, ठीक है। चलिए सॉल्व कीजिए तो टू साइन सात एक आठ एक्स बटे two cos minus six x बटे टू प्लस टू साइन आठ एक्स बटे टू और कॉस माइनस टू एक्स बटे टू, टू से टू कैंसिल, टू से थ्री बार में कैंसिल, फोर और यहाँ भी फोर, क्या बचा टू साइन फोर एक्स। और ध्यान से देखेंगे कॉस माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा ही होता है, तो कॉस थ्री एक्स ही हो जाएगा plus two sine four x और कॉस माइनस एक्स बराबर कॉस एक्स, ठीक है। तो यहाँ से हमें कुछ कॉमन दिख रहा है, यहाँ लिख देते हैं चूंकि cos minus x equal to cos x होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे two sine four x common, क्या बचा cos three x plus cos x. Again formula लगाएंगे cos x plus cos y का, किसका फॉर्मूला लगाएंगे cos x plus cos y का, तो लगाइए यहाँ पे two sine four x, two cos x plus y by two cos x minus y by two हो जाएगा two sine four x into two cos four x by two cos two x by two, cancel हो रहा है। चलिए दो दूना चार, sine four x cos two x cos x, यही तो लेफ्ट साइड लाना था, इसको सरिया कर लिख देंगे। पहले लिखा है फोर, फिर कॉस एक्स को पहले लिखा है, कॉस टू एक्स लिखा है और साइन फोर एक्स लिखा है, आर एच एस प्रूव्ड, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स से लेकर टेन अगले नए वीडियो में देखेंगे। आज यहीं तक। जो अभी तक शेयर नहीं किए हैं प्लीज़ दोस्तों में ज़रूर शेयर करेंगे। सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेंगे, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरे लिए एक लाइक करते हुए जाएंगे। Thank you so much.